आप लोग का इस चैनल पे स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Future Perfect Continuous Tense के बारे में, जिसको पूर्ण अपूर्ण भविष्य काल या पूर्ण निरंतर काल भी कहते हैं। आइए हम जानते हैं कि इस टेंस को कैसे पहचानेंगे। इन वाक्यों के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आदि शब्द आते हैं तथा कार्य प्रारंभ होने का समय भी दिया गया होता है। यही सबसे खास बात है, समय, यानी इसमें टाइम दिया गया होता है। जब टाइम नहीं दिया गया होगा तो यह इसमें बदल जाएगा, Future Continuous Tense में बदल जाएगा, जब टाइम नहीं रहेगा तब। और जब टाइम दिया गया होगा तो यह Future Perfect Continuous Tense के अंतर्गत आएगा। आइए देखते हैं इसके अफर्मेटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर कैसे होते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, यहाँ पे लिखा गया, उसके पश्चात will have been कर्ता के अनुसार, शैल have been कर्ता के अनुसार, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाने के पश्चात ऑब्जेक्ट लगा के बनाते हैं और इसके लास्ट में निश्चित समय रहेगा तो सिंस, अनिश्चित समय रहेगा तो फार का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पे दिया गया है, निश्चित समय के लिए सिंस तथा अनिश्चित समय के लिए फार का प्रयोग करते हैं। किसमें? Future Perfect Continuous Tense में। एग्जाम्पल देखते हैं, वह दो घंटे से मेरी प्रतीक्षा कर रहा होगा। वह दो घंटे से, तो वह क्या है? सब्जेक्ट है। ही will have been, इसके साथ ही के साथ will have been waiting for me for two hours. तो दो घंटे से, दो घंटा निश्चित नहीं है, इसलिए फार का प्रयोग किया गया है। वह किसके लिए? यहाँ पे वह दो घंटे से मेरी प्रतीक्षा कर रहा है, तो ये फार इसके लिए, मेरी के लिए आया है और ये फार टाइम बता रहा है, मतलब टाइम निश्चित नहीं है। अगला देखिए, वह दो घंटे से खेल रहा होगा। He will have been playing for two hours. He will have been playing for two hours. अगला देखिए, तीसरा, डॉक्टर रोगी को बचाने के लिए सुबह से प्रयास कर रहे होंगे। The doctor will have been trying to save the patient since morning. यह सुबह से, शाम से, दो बजे से, उन्नीस सौ बानवे से, सोमवार से, मंगलवार से, मतलब इस तरह आएगा तो हम सिंस का प्रयोग करते हैं क्योंकि यह निश्चित होता है। जब आएगा दो घंटे से तो यह निश्चित नहीं होता है। आगे देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। इसमें निगेटिव सेंटेंस आएंगे तो कुछ नहीं करेंगे, पहले के अनुसार विल या शैल के बाद नॉट लगा देते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट will शैल कर्ता के अनुसार, उसके पश्चात नॉट लगाते हैं, उसके पश्चात have been लगाते हैं, क्रिया की पहली अवस्था में आईएनजी, उसके पश्चात ऑब्जेक्ट लगा करके बनाते हैं। यहाँ पे देखिए, श्रीमान सिंह दो वर्षों से इस विद्यालय में नहीं पढ़ा रहे होंगे। यहाँ पे टाइप करने में मिस्टेक हो गया, नहीं पढ़ा रहे होंगे, तो Mister Singh will not have been teaching in this school for two hours.
यहाँ पे देखिए विल और हैव बीन के बीच में नाट लगा है, ठीक अच्छे से। अगला देखिए दूसरा, हम चार बजे से हॉकी नहीं खेल रहे होंगे। We shall not have been playing hockey since four o'clock. अब देखिए चार बजे आएगा, दस बजे, दो बजे, तो इसके लिए इसके साथ सिंस का प्रयोग करते हैं। तीसरा देखिए, लिपिक दो बजे से टाइप नहीं कर रहा होगा। The clerk will not have been typing since two o'clock. दो बजे से यहाँ पे भी आया है तो ये निश्चित है, इसके साथ सिंस का प्रयोग होता है। और नॉट देख रहे हैं यहाँ पे लगा है विल हैव के बीच में, उसके बाद बिन तो रहेगा ही। अगला देखिए इंटरगेटिव सेंटेंस। इंटरगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, इसमें कुछ नहीं होता है, सब्जेक्ट से पहले विल शैल का प्रयोग होता है, उसके पश्चात सब्जेक्ट लिखते हैं, उसके पश्चात हैव बीन वर्ब की प्रथम अवस्था में आईएनजी लगाने के पश्चात ऑब्जेक्ट लगाते हैं, उसके पश्चात सिंस और फार का प्रयोग करते हैं। ठीक उसी प्रकार जब वाक्यों के बीच में क्या क्यों कब कैसे आएगा, तो सबसे पहले हम उसका स्पेलिंग क्वेश्चन वर्ड लिखते हैं, उसके पश्चात एक ऊपर के स्ट्रक्चर के अनुसार बना देते हैं। लास्ट में निश्चित अनिश्चित के लिए सिंस और फार का भी इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए एक बात और, आइए इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। क्या वह दो बजे से रेडियो सुन रहा होगा? Will he have been listening to the radio since two o'clock. Will have been. Interrogative sentence दो प्रकार के होते हैं, एक क्या से प्रारंभ होता है जिसमें यस या नो में उत्तर मिलता है, जैसे वो क्या वो दो बजे से पढ़ रहा होगा, हम कहेंगे नहीं पढ़ रहा है, नो यस, तो इस तरह जवाब मिलता है। तो इसमें हेल्पिंग वर्ब जो सबसे पहले आ जाता है अर्थात विल, उसके पश्चात हैव बीन कर्ता के बाद चला जाता है। ठीक, यहाँ पे जैसा यहाँ पे लिखा गया है विल पहले, यहाँ पे विल पहले आ गया, उसके पश्चात सब्जेक्ट ही है, उसके पश्चात हैव बीन, उसके पश्चात क्रिया की प्रथम अवस्था में आईएनजी लगाने के पश्चात ये ऑब्जेक्ट लगाए, उसके पश्चात निश्चित समय है तो सिंस लगा दिए, सिंस टू ओ क्लाक। अगला देखिए, क्योंकि यह क्या से प्रारंभ हुआ है तो सबसे पहले विल या शैल ही आएगा कर्ता के अनुसार। दूसरा देखिए, क्या वे चार घंटे से खेल रहे होंगे? Will they have been playing for four hours. Will have been playing for four hours. अगला देखिए, मजदूर सोमवार से हड़ताल पर क्यों जा रहे होंगे? अब यहाँ पे देखिए वाक्यों के बीच में क्यों आया है, तो इसका हम सबसे पहले इसी को क्यू डब्ल्यू करते हैं, मतलब क्वेश्चन वर्ड या डब्ल्यू एच टाइप वर्ड। तो सबसे पहले इसकी स्पेलिंग वाई लिखे हैं, उसके पश्चात सहायक क्रिया विल का प्रयोग किए हैं, उसके पश्चात subject the workers have been going on strike since Monday. यहाँ पे सिंस सोमवार से आया तो ये निश्चित समय है। एक बात और, यह जब नकारात्मक रहेगा कोई भी इंटरगेटिव वाक्य दिया गया है नकारात्मक है, निगेटिव है, तो सिर्फ हम सब्जेक्ट के बाद नाट का इस्तेमाल करेंगे, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद नाट का इस्तेमाल करेंगे। जैसे यहाँ पे यही वाक्य रहता, मजदूर सोमवार से हड़ताल पर क्यों नहीं, यहाँ पर रहता क्यों नहीं, क्यों नहीं जा रहे होंगे, तो हम यहाँ पे वाई will the workers, यहाँ पे वर्कर्स के बाद नाट लगा देते हैं, not have been going on strike since Monday, कुछ नहीं करते हैं। जब क्या से प्रारंभ होगा, जब क्या से प्रारंभ होगा तब भी हम सब्जेक्ट के बाद नाट लगाते हैं, और जब वाक्यों के बीच में क्या क्यों कब कैसे आएगा तब भी। तो ये है आपका Future Perfect Continuous Tense का वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर लिख करके बताएं। अब आइए आपके होमवर्क के बारे में चलते हैं। ये आपको होमवर्क दिया गया है, वे दो वर्षों से उस शहर में क्या कर रहे होंगे, बहुत आसान है, बनाइएगा। प्रिया दो घंटों से गाना गा रही होगी, ये भी आप बनाइएगा। क्या शिकारी एक घंटे से हिरन का पीछा कर रहा होगा, ये भी बनाइएगा। सबको इंग्लिश में बनाना है। अगला देखिए, हिंदी में ट्रांसलेट करना है, इंग्लिश में दिया गया है। Will it have been raining since last night, इसको आपको हिंदी में बनाना है, इंग्लिश में दिया हुआ है। दूस-, दूसरा जो दिया है इसको भी आपको इंग्लिश में दिया गया है, हिंदी में बदलना है। तो ये आपका होमवर्क है। ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching this video.